Hi friends, नमस्कार। आज हम बात करेंगे एक ताउते के बारे में। अब ये ताउते क्या बला है? भारत कोरोना जैसी महामारी से पहले ही इस समस्या से जूझ रहा है और अब ये एक और महा एक और चक्रवात तूफान भारत के ऊपर आ गया है। ताउते एक तूफान का नाम है और ताउते का नाम म्यांमार ने रखा है। ताउते का मतलब होता है तेज आवाज करने वाली चिपकली। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि यह ताउते अपने देश के पांच राज्यों को इफेक्ट कर रहा है, जिसमें महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात और आदि राज्य हो गए। गुजरात के सत्रह जिलों में यह तबाही मचाने वाला है और इसकी रफ्तार एक सौ पिचासी प्रति घंटा है। अब देख लोगे कितनी तबाही ये मचा सकता है। अब इस ताउते तूफान का नाम कैसे रखा जाता है, इन तूफानों का नाम कैसे रखा जाता है और कौन इन तूफानों का नाम रखता है, इसके बारे में बात करते हैं। तूफानों का नाम रखने की प्रक्रिया भारत में दो हज़ार चार से शुरू हुई थी, जो आठ देशों ने मिलकर इसकी प्रक्रिया शुरू की थी, जिसमें भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ओमान, मालदीव थे। दो हज़ार अठारह में पांच देश इसके साथ और जुड़े, जो थे ईरान, कतर, सऊदी अरब, यमन और यूएई। ये तेरह देश मिलकर इन तूफानों का नाम रखने लगे। दो हज़ार बीस में इन तेरह ही देशों ने तेरह तेरह नाम विश्व मौसम संगठन को सुझाए थे और अब बारी बारी से जो भी कोई तूफान आता है उसका नाम प्रत्येक देश बारी बारी से नाम सुझाता है। इस तरीके से इन तूफानों का नाम सुझाया जाता है। अब सवाल यह आता है कि इन तूफानों का नाम क्यों रखते हैं? क्यों तूफान को तूफान ही कह दें, चक्रवात को चक्रवात ही कह दें, तूफानों का नाम क्यों रखते हैं? तो तूफानों का नाम रखने के पीछे इसका एक कारण यह है कि इसको आइडेंटिफाई किया जा सके। तूफान किसी एक देश को इफेक्ट नहीं करता है। तूफान अगर आता है ना तो तीन चार पांच देशों को एक साथ इफेक्ट करता है। तो अगर किसी तूफान का अगर नाम होता है ना तो उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, उससे एक अच्छा प्रबंधन किया जा सकता है। एक देश के साथ मिलके दूसरे देश के साथ के मिल मिलके चार पांच देश एक साथ इकट्ठा कर इकट्ठा होकर उस तूफान, उस चक्रवात का सामना कर सके, इसलिए उसका नाम रखा जाता है। उसका नाम रखने से एक लोगों को भी एक अच्छी तरह से याद हो जाता है, लोग अपनी सुरक्षित जगह पे जा सकते हैं और सरकार को भी ये सहायता मिलती है और सरकार को भी एक ये रहता है कि उसकी उस तूफान से जान मान की हानि कम हो, इसलिए उस तूफान का नाम रखा जाता है। इसी के साथ आज यही दोस्तों, नमस्कार।